नमेश्कार फ्रेड बई त्युहारी त्युहारा रहे हैं अप्तों दिपावली आले माली हैं जवरात्रे चल रहे हैं तो मैं बनाने जाहे हूं आज एक बहुत ही स्पेशल शकर पारे जो कि आपने आज तक नहीं बना रहे हुई बहुत ही जादा अलग तेश्ट होगा आप बहुत इंजॉय करने वाले हैं इस रेसिपी के साथ आईए बनाते हैं रोज शकर पारे घुलाब वाले शकर पारे आईए शकर पारे बनाने के लिए ना हम सबसे पहले हमारे हाथ से रिंग को निकालेंगे यह देखिए मैं एक बा काम करना होना तो सबसे पहले अपनी जिंग को चाहिए इसके बाद हमने लिए यह दो बॉल यह हमने मैं देखें और इसमें हम डालेंगे थोड़े से पिल कम या ज्यादा आप अपने इच्छा मुसाज कर सकते हैं अज्वैंग नमक थोड़े सी डालेंगे हम की सी रचीनी इसके ना अंदर इसके टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है नागिल का गुरादा हमने घर में ग्रेट किया यह नागिल इस तरह से गुलाब के ठूखिए स्मूट इनको आप बिल्कुल ट्रश भी करके डाल सकते हैं इस पर डालेंगे हम मीठा सोडा अब हम इसमें डालेंगे ओयल मोहिन देने के लिए घी भी डाल सकते हैं यह तिरी काते यह यूज कर लिए और इस मोहिन होना अच्छी तरह से इस तरह से लिख्स करें यह देखिए यह मोहिन ना यह देखिए इतना हो जाता है इस तरह से मुठी बनाओ तो मुठी बन जाएगी और हमने लिए थोड़ा रोशर बढ़्ट क्योंकि हमने रोश पैटर्श भी डालिया है यह हम बना रहे है रोश शकर पारे देखिए इसको गर्म पाले मिक्स कर लिए और यह शर्बस पुरा मिक्स हो जाएगा और इसको हमने इस तरह से गूल में यह मैदा हमने अच्छी तरह से गूल दिया शकर पारे बनाने के ऑग मारे कपडस से रख एक हमने इस तो मिन तरह तो हूं और द्स मिनीट हो ए।ória हमने अच्छी तरह सी बंठा लिए और या फिर शेल्फ को साफ किया हुआ है मैदे को लिया और शेल्फ पर हमने रखा यह देखे इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से मठार लेंगे अच्छे से प्रेशर लगा के ना हम इसको इस तरह से बेल लेंगे इसमें तिली रोज पैटर्न सब अच्छे से दिखाई दे रहा है और कलर भी बहुत ही अच्छा है यह देखें अच्छे से बिल गया अब हम इसे मन चाहे आकार में काक लिखते हुए पीजा कटर लिया और इस तरह से हम इसको काके लिखते हुए कि अच्छे से काक लिया मैं आप सब के साथ एक बाद शेयर करना चाहूंगे कि यदि आप शर्बत नहीं डालना चाहते तो आप फूड कलर आइस थिर्म कलर डाल सकते इसमें रड की जगे और जो हमने शुरू में जरा सी चीनी डाली थी ना यदि शर्बत डालेंगे तो वह जर्बत नहीं है तेल हमारा गरम है और हम बिट्कुल लो मीडियूम फ्लेम पर इन शकर पारों को अच्छी तरह से फ्राइब कर लेते हैं इस तरह से हमने शकर पारे सारे चलके निकालने ने यह देखें हमने दो बॉल हमने मैदा लिया था ना दो बॉल हमने चीनी लिये और इसमें आदा बॉल डाल गया हमने पानी और इसको इस तरह से हिलाते वे चाशनी बनाएंगे चासनी में ड़नेंगे ठोड़ सी इलाइची 2 इलाइची में पाउडर बनांगे दिए इसको पकने देगे जाशनी पकरी है अब क्यूंकि हम बना रहे हैं रोग शर्वत पहरे इस चाशनी में भी ऊठोरा सा रोग शिरवत डालगेे जिससे हमारी चाशनी का कलर वी पिंक हो जाएगा Сिधा यह बेट की थाषिनी इस चाशनी को ना चेक करने का जो तरीक कर हम लेंगे थोड़ी सी और इसको अ कि gate ऐसा दे कि बहरनी रही है हमारी का इसका मतलब कें दाखी बन गए एक और तरिक है इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी यह देखें चाशनी लीचे ही रहेगी ट्रुफित कर दो पानी इसका मतलब हमारी तेल साथी चाशनी बढ़के बिल्कुल तरह रहें दो चाशनी तो बन गई अब हम इसमें दाल रहेंगे जो हमें फ्राई किये थे हैं इनको इस तरह से इसमें मिक्स करते रहेंगे फिलाते रहेंगे और यह जो चाशनी है ना यह गाड़ी होगों के इन पर लिपटती रहेंगे स्पेटुला ना यह थोड़ा सा पतला रह रहा है तो मैं यह बड़ा स्पेटुला ले रहेंगे और इसको अच्छी तरह से फिला हिलाते उसके लपेड़ तुमी जैसे जैसे ठंदी होती जाएगे ना चाशनी एकदम गाड़ी होती चली जाएगे किस तरह से लूपर सब पर ठूखनी शुगी होगी है तो देखिए जैसे बहुती शांदार बहुती देखने में भी सुन्दस और खाने में तो बहुती लाजबाव हमारे ये दो शक्रपारे बनके बिल्कुल तयार होगे ये देखिए बहुती अच्छे शक्रपारे बनके बिल्कुल तयार होगे ये जी शक्रपारे बनके आपको बहुती अलग सा फ्युक्त रवाएंगे आपके जैस्ट भी पसंद करेंगे आपके घर ने भी सब्युक्त पसंद करेंगे और अपना फीडबेक देन आप बिल्कुल मत भूलेगा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ सब तक देखिए स्टे हाल्थी थांक्यू